शूद्र के लिए संन्यास नहीं है।
ये तस्वीर में जिस शख्स को आप देख रहे हैं, ये पॉलिटिकल shankracharya हैं। अब आप सोचकर हैरान होंगे कि मैं इनके लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल क्यों कर रही हूँ। सोचिए, ये जब जब अपना मुंह खोलते हैं कुछ ना कुछ अनाप शनाप जरूर बोलते हैं, लेकिन महिलाएं खासकर सेकुलर लिबरल इनके बड़े ही संख्या में समर्थक हैं। सोचिए किस तरीके से इनकी वाणी को बड़े धैर्य से सुनते हैं, लेकिन ये किस तरीके से जातिवाद को बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं। और सोचिए, ये कहने के लिए अपने आप को संन्यास कहते हैं, ये कहने के लिए अपने आप को धर्म के रक्षक कहते हैं, ये कहने के लिए अपने आप को प्रेम, सद्भाव, भाईचारा बढ़ाने वाले अपने आप को shankracharya बताते हैं। ये पॉलिटिकल shankracharya का कहना है कि आप कुछ भी कर लीजिए, शूद्र सन्यासी तो नहीं बन सकता है। शूद्र जो है वो जन्म से ही शूद्र रहेगा। सोचिए, अनकॉन्स्टिट्यूशनल शब्दों का पहले तो ये मंच पर बैठकर प्रवचन में इस्तेमाल कर रहे हैं। इन सब टिप्पणी को लेकर इन पर तो केस दर्ज किया जाना चाहिए, बकायदा इन पर एस टी एस सी एक्ट का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। सोचिए, मैं उन तमाम सेकुलर लोगों से आज सवाल पूछती हूँ, क्या ऐसे बाबाओं के चरणों में आपको गिरना जरूरी है जिनके अंदर जातिवाद का कीड़ा अपनी चरम सीमा पर है? सोचिए किस तरीके से ये बाबा जातिवाद को बढ़ावा देने का काम कर रहा है। और सोचिए, ये लोग चाहते हैं कि ये देश हिंदू राष्ट्र बने, ये देश संविधान से नहीं मनुस्मृति से चले। सोचिए, अभी संविधान है तब इनके दिमाग की इस तरीके की गंदगी उपज रही है। अगर संविधान नहीं होता, संविधान बनने से पहले या देश को आजाद होने से पहले स्थिति को महसूस कीजिए कि देश की हालत क्या होगी, दलितों की हालत क्या होगी, पिछड़ों की हालत क्या होगी, आदिवासियों की हालत क्या होगी, खासकर महिलाओं की हालत क्या होगी। सोचिए किस तरीके से ये पॉलिटिकल राजनीतिक shankracharya अपना राजनीतिक रोटी सेकने का काम कर रहा है। इसका कहना है कि कोई भी व्यक्ति संन्यास बन सकता है, लेकिन शूद्र जो है वो नहीं बन सकते हैं, क्योंकि ये तो जन्म से ही सिद्ध नहीं होते हैं। किस तरीके से जातिवाद को अपनी चरम सीमा पर रखा हुआ है। ये लोग दिमाग में जातिवाद लेकर घूमते हैं, लेकिन चंद्रचूड़ जैसे माय लॉर्ड को लगता है कि क्रीमी लेयर लगा के उन तमाम बहुजनों को लाइन से हटा दीजिए जो रेस में आपके साथ अभी खड़े होने लायक बन पाए हैं। सोचिए किस तरीके से आजादी के 75 साल बाद भी जाति नहीं जाती है। किस तरीके से जातिवाद की जो जड़ें हैं वो मजबूत है कि आप राष्ट्रपति बन जाइए, आप प्रधानमंत्री बन जाइए, आप इस देश के सर्वोच्च संवैधानिक पदों पर पहुंचाइए, लेकिन आपका जाति जो है वो पीछा नहीं छोड़ेगी। सो, सोचिए नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री होते हुए सोचिए किस तरीके से जातीय भेदभाव का शिकार होते हैं। देश की महामहिम राष्ट्रीय द्रौपदी मुर्मू संवैधानिक पद पर भारत की पहली महिला है और सोचिए किस तरीके से उनका अपमान किया जाता है। और यही लोग वर्गीकरण की बात आती है, जब बहुजन आरक्षण की वर्गीकरण को बांटने की बात आती है तो ये लोग छाती पीट पीट कर खुश होते हैं, तबला बजाने लगते हैं। अफसोस होता है कि सबसे ज्यादा बहुसंख्यक लोग जो है इनके चरणों में नतमस्तक होता है, जो आपके लिए जातिवाद अपने दिमाग में लेके बैठे हैं। ये आपके बच्चे को पुजारी बनने देंगे? सिर्फ आपका पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है, आपसे घंटा बजवाया जा रहा है, आपसे कांवड़ यात्राएं निकलवाई जा रही हैं, आपकी महिलाएं घरों में तीज त्योहार कर रही हैं, व्रत कर रही हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता दुनियादारी में क्या हो रहा है। DILIPMANDAL ने लिखा है, राजनीतिक बयानों के लिए कुख्यात इस SHANKRACHARYA जितनी गद्दी कोर्ट केस में फंसी है, ये कह रहा है कि शूद्र परिवार में जन्मा व्यक्ति संन्यास नहीं बन सकता है। एक सदी पहले महात्मा हिंदू स्वामी विवेकानंद ने भी कहा था कि आप शूद्र जन्मे हैं, सन्यासी कैसे बन सकते हैं। सोचिए किस तरीके से इनके दिमाग में जाती है। और कहने के लिए ये तमाम संसारिक मोहमाया से ऊपर उठ चुके हैं। कोई भी व्यक्ति कितना भी सर्वोच्च पद पर बैठ जाए, लेकिन उसकी जाति उसका पीछा नहीं छोड़ती है। सेकुलर ब्रिगेड इसको सिर पर लेकर नाचता है, सिर्फ इसलिए कि ये बीजेपी का विरोधी है। राजनीति में इस कदर अंधा हो जाना कोई अच्छी बात नहीं। सोचिए अखिलेश यादव अपने आप को प्रो ओबीसी कहते हैं, ऐसे बाबाओं के चरणों में जाकर अपना सर झुकाते हैं, जबकि उनको ये पता होना चाहिए कि आज वो किसी संवैधानिक पद पर है, आज वो संसद के अंदर है, तो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा बनाया हुआ संविधान की वजह से, ना कि ऐसे कपोल पाखंडवादी बाबाओं के आशीर्वाद की वजह से। राजनीतिक बयानों के लिए ये बाबा जो है ये जातिवादी है। DILIPMANDAL ने लगातार उन सेकुलर लोगों के मुंह पर तमाचा मारा है जो लगातार इनके आगे घुटने टेक देते हैं। सोचिए किस तरीके से इस बाबा को अपने सर पर बैठा के रखते हैं। इस बाबा ने तो देश के प्रधानमंत्री को चुनौती तक दे दी थी। इस बाबा का कहना था कि देश के प्रधानमंत्री धर्म में बोलना छोड़ दे, हम राजनीति में बोलना छोड़ देंगे। तो इससे अंदाजा लगाइए कि इनको अपने धर्म के नाम पर जो दुकानें चल रही हैं उसको बंद होने का कितना डर है। और आप लोग इनके आगे गुणगान करते जाइए, अपने पैसे को लुटाते रहिए, अपने बच्चे को अंधकार में लेके जाइए। सेकुलर लोगों के पसंदीदा SHANKRACHARYA हैं। भारत का सेकुलरिज्म भी अजब गजब है। तो सबसे ज्यादा जेंटलमैन और सबसे ज्यादा महिलाएं इन बाबाओं की फैन है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बाबा भारतीय जनता पार्टी का विरोध करता है। इतने भी धर्म के अंधे मत होइए कि आपका कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, कौन व्यक्ति किस तरीके की टिप्पणी कर रहा है। सोचिए, इनके शब्दों में जातिवाद, इनके दिमाग में जातिवाद, और ये लोग आपको आपकी भलाई के लिए क्या ही आपके लिए आपके साथ खड़े होंगे। क्या शूद्र संन्यास ले सकता है? इस पर SHANKRACHARYA को सुनिए, इतना साफ साफ बोल दिया, फिर भी कोई गुलाम रहना चाहे तो उसकी मर्जी है। तो तमाम लोग सोशल मीडिया पर इन बाबा की, पॉलिटिकल बाबा, जातिवादी बाबा, जातिवादी SHANKRACHARYA के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। और मैं पर्सनली कहूंगी कि ऐसे बाबाओं को बाइकॉट कीजिए, क्योंकि ये बाबा सिर्फ और सिर्फ आपके पैसे की, पैसे के दम पर मलाई खाने वाले आप ही के खिलाफ कैसे भेदभाव की बात करते हैं। इस व्यक्ति SHANKRACHARYA को जाति और वर्ण व्यवस्था के आधार पर भेदभाव फैलाने के लिए जेल होनी चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट के वकील जो हैं वो लगातार इन तमाम मुद्दों पर लिखते रहते हैं, लेकिन सोचिए एक सवाल तो खड़ा होता है कि आदिवासी दलितों को बांटने के लिए सुप्रीम कोर्ट एक फैसला लेकर आती है, लेकिन ऐसे बाबाओं के मुंह पर क्यों चुप्पी नहीं आती है? ऐसे बाबाओं के खिलाफ क्यों एक्शन नहीं लिया जाता? माय लॉर्ड को लगता था कि क्रीमीलेयर लगाकर जो शिक्षित बहुजन है, शिक्षित शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, शिक्षित आदिवासी समाज के लोग हैं, उनको साइड कर दिया जाए और जो गटर में उतर रहा है हमारा भाई, उसको अपने ही भाई के खिलाफ खड़ा कर दिया जाए। सोचिए, ऐसे बाबाओं से, ऐसे नेताओं से, ऐसे जजों से आपको बचने की ज़रूरत है। फिलहाल तो ये पॉलिटिकल SHANKRACHARYA जातिवाद का शिकार है, क्योंकि इसके दिमाग में जातिवाद का कीड़ा जो है वो पनप रहा है। ये संन्यास नहीं बल्कि धर्म के नाम पर एक धंधा करने वाला कारोबारी है। आप लोग इस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।